हेलो जी, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, स्वागत है बच्चों आप सभी का Doubtnut live पर। बेटा जी बात करें कि इसकी वंशागति का आणविक आधार, जिसमें आज इस चैप्टर को खत्म करेंगे। एक आखिरी टॉपिक रह गया है हमारा, और वो कौन सा टॉपिक रह गया है? ये कौन? डीएनए फिंगर प्रिंटिंग। ठीक है, डीएनए अंगुली छापी, जिसको हम डीएनए फिंगर प्रिंटिंग या डीएनए अंगुली छापी बोलते हैं, ये हमारा एक आखिरी टॉपिक रह गया इस चैप्टर में जो हमें आज खत्म करना है। ठीक है, चलें आगे, आइएगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझ में नहीं आता है तो जरा ध्यान से, तसल्ली से शब्दों को सुनिएगा, बातों को सुनिएगा, पूरा लेक्चर अटेंड करिएगा। आप लोग पूरा लेक्चर अटेंड नहीं करते हैं बेटा, ठीक है। चलिए आइए, एक चीज आपको बतानी है भैया, क्या पहले भी बता चुके हैं, कई बार बता चुके हैं, लेकिन ये चीज बतानी जरूरी है कि live class में क्विज कॉन्टेस्ट होता है। ठीक है, अब ये क्विज कॉन्टेस्ट में क्या-क्या चीजें होती हैं कि आपको अगर ये क्विज कॉन्टेस्ट खेलना है तो सबसे पहली चीज आपको डाउनलोड करने का Doubtnut app, वहीं पर ही ये पॉसिबल होएगा। आप यूट्यूब पर अगर आंसर देंगे तो वो काउंट नहीं होएगा। आपको डेली live classes अटेंड करनी है, लाइव क्विजेस जो होंगी जब क्लास चल रही होगी उस टाइम पर आपको वो क्विज अटेम्प्ट करनी है। ठीक है, एक सही मार्क्स का एक मार्क मिलेगा, मतलब एक क्वेश्चन अगर आपने सही किया तो उसका एक मार्क मिलेगा, अगर आपने गलत किया तो जीरो मार्क्स मिलेंगे। रोज रोज तेरह विनर्स जो होते हैं उनको फाइव हंड्रेड रुपीज का कैश प्राइज मिलता है और सिक्स लकी विनर्स को फाइव थाउजेंड रुपीज का कैश प्राइज मिलता है बेटा। ठीक है, तो ये आप कब करेंगे? सिर्फ आपको अपनी ही क्लास के लिए और अपने ही मीडियम के लिए करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप Hindi medium के English medium में जाकर कर रहे हैं और English medium के तो Hindi medium में आकर कर रहे हैं, नहीं। और ऐसा नहीं है कि ट्वेल्थ क्लास के तो इलेवंथ क्लास में जाकर कर रहे हैं और इलेवंथ क्लास के तो ट्वेल्थ क्लास, नहीं। आपको अपनी क्लास में अटेम्प्ट करना है। आपकी स्क्रीन पर पॉपअप होएगा, क्या पॉपअप मतलब एकदम से आएगा, क्या क्विज आएगा, आपको क्लिक करना है, आंसर देना है। ठीक है, समझ में आ गया? तो इस तरीके से बेटा जी क्विज चल रहा है, बहुत पहले से चल रहा है। ठीक है, सीरियसली लीजिएगा इन क्विजेस को। देखिए ये सिर्फ, ये जो क्विज जो होते हैं इनको सिर्फ मनी के रिस्पेक्ट में मत देखिएगा, ठीक है, इनको यूं सोचकर करिएगा कि भैया देखिए, समझिए कि आपके बोर्ड में भी तो आते हैं ना, क्विज टाइप के क्वेश्चन आते हैं ना, मल्टीपल चॉइस आते हैं ना, एक मार्क के आते हैं ना, बोर्ड में भी आते हैं ना, तो एक प्रैक्टिस होएगी बेटा जी आपको क्विज करने की। ठीक है, चले आगे। आइए बेटा, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जो हमने पढ़ा था कल, उससे संबंधित पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ। मानव जीनोम परियोजना के अंतर्गत मानव जीनोम में कितने जीन पाए जाते हैं? मानव जीन जो है वो कितने पाए जाते हैं मानव जीनोम में? बीस हजार, तीस हजार, अस्सी हजार, चालीस हजार, कितने पाए जा रहे थे जरा याद करिए, कल मैंने आपको बताया था।
बीस हजार, तीस हजार, अस्सी हजार, चालीस हजार, कितने जीन्स मिल रहे हैं मानव जीनोम में? चलिए दूसरा क्वेश्चन, मानव जीनोम परियोजना के अंतर्गत एक जीन जो है वो औसतन कितने नाइट्रोजन क्षार से बना होता है? एक जीन कितने नाइट्रोजन क्षार से औसतन बना हुआ था, एवरेज बना हुआ था? सौ से, तीन हजार से, बारह सौ छियानवे से या पैंतालीस, पैंतालीस सौ से? एक जीन में कितने नाइट्रोजन क्षार मिल रहे हैं औसतन यानी एवरेज? चलिए टाइम हुआ समाप्त, आइए डिस्कस करते हैं। पहले तो रिजल्ट देखते हैं भैया, कितने बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया है, एक बार जरा मुझे बताएं कितने बच्चे हैं जिन्होंने इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दिया। हालांकि इसका करेक्ट आंसर क्या है भाई, मानव जीनोम के अंदर जो तेईस गुणसूत्र हमने पढ़े थे उनमें टोटल कितने जीन हैं? वेरी गुड, बहुत अच्छे, वेल डन बच्चों, अराउंड एटी परसेंट बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया, जबरदस्त, वेल डन बेटा, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन, एक, एक जीन जो होता है वो औसतन कितने नाइट्रोजन क्षार से बना होता है? इसका एक बार रिजल्ट देखते हैं, कितना, क्या आंसर दे रखा है। बिल्कुल सही है, वेल डन बच्चों, बहुत अच्छे। इसका आंसर है क्या, तीन हजार। किससे बना हुआ था? नाइट्रोजन क्षार से। बहुत अच्छे, वेल डन, मजा आ गया भैया मुझे सुबह सुबह। चलिए तो ये हमने सिंपल सा क्विज देखा है जो हमने कल पढ़ा था उससे संबंधित क्वेश्चन है। अब जो आज पढ़ेंगे उससे संबंधित क्वेश्चन बाद में आएंगे, ठीक है। अब आज क्या पढ़ने वाले हैं, मैंने आपको बताया था क्या पढ़ने वाले हैं, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग या डीएनए अंगुली छापी, ये पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो आइए जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, टॉपिक थोड़ा बड़ा है, समझते हैं एक एक बिंदु। सबसे पहला बिंदु यहां पर आ रहा है, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग की खोज किसने करी है? आपसे सीधा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि डीएनए फिंगर प्रिंटिंग की खोज किसने करी है। तो सबसे पहला बिंदु, अब ये है ना याद नहीं रहता, अब इसका बहुत सिंपल सा तरीका मैं आपको बताता हूं। आप सभी ने एक एक्टर सुना होगा, एक एक्टर का नाम है जावेद जाफरी, सुना है? आप में से कई होंगे जिन्होंने, देखिए हमारे समय पर ना जब हम छोटे थे तो एक चैनल, एक शो आता था बूगी वूगी, डांस का शो होता था बूगी वूगी, उसमें ना एक जज होता था जिसका नाम होता था जावेद जाफरी, ठीक है। उस जावेद जाफरी से याद रखना, जैसे आपने ढोल मूवी भी देखी होगी उसमें भी है वो जावेद जाफरी है, देखा है? चलिए, तो वो जावेद जाफरी से याद रखना, क्या वैज्ञानिक का नाम था क्या, एलेक जाफरी।
ठीक है, तो एलेक जेफरी वो वैज्ञानिक था जिसने खोज करी थी किसकी? डीएनए फिंगर प्रिंटिंग की। जावेद जाफरी का भाई एलेक जेफरी, ठीक है, जावेद जाफरी याद रहेगा, एलेक जेफरी अपने आप याद आ जाएगा। क्या एलेक जेफरी ने खोज करी है किसकी? डीएनए फिंगर प्रिंटिंग की। चलो जी, पहली चीज। दूसरा, भारत में, भारत में डीएनए फिंगर प्रिंटिंग जो है, भारत में डीएनए फिंगर प्रिंटिंग को कौन लाया था? क्वेश्चन ये है कि भैया इन्होंने तो खोज कर दी, लेकिन भारत में डीएनए फिंगर प्रिंटिंग कौन लेकर आया था? कौन से वैज्ञानिक थे जो भारत में डीएनए फिंगर प्रिंटिंग लेकर आए थे? तो याद रखना दो, दो वैज्ञानिक है, दो लोग हैं, एक का नाम है डॉक्टर वी के कश्यप, ठीक है, याद रखना डॉक्टर वी के कश्यप और डॉक्टर लालजी सिंह। याद रखिएगा डॉक्टर वी के कश्यप और डॉक्टर लालजी सिंह ये दो वैज्ञानिक हैं, दो लोग हैं, दो व्यक्ति हैं जो भारत में लेकर आए थे किसको? डीएनए फिंगर प्रिंटिंग को। बताएं, ये सिंपल से दो बिंदु मैंने अभी तक आपको बताए हैं। अभी ये नहीं देखा डीएनए फिंगर प्रिंटिंग क्या, अभी हमने सिर्फ इतना सा बात करी कि डीएनए फिंगर प्रिंटिंग, ये डीएनए अंगुली छापी या डीएनए टाइपिंग भी बोलते हैं इसको, डीएनए टाइपिंग भी बोलते हैं। ये भारत में या सॉरी इनकी इसकी खोज जो थी, इस, इस तकनीक की खोज किसने करी थी? एलेक जाफरी ने करी थी। और भारत में इसको कौन लेकर आया था? डॉक्टर वी के कश्यप और डॉक्टर लालजी सिंह ये लेकर आए थे। चलें आगे बेटा जी, स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा या साथ साथ लिखते रहिएगा, भूलेगा मत, ठीक है। आइए अब बात करते हैं डीएनए फिंगर प्रिंटिंग है क्या, लेकिन ये बात करने से पहले कुछ चीजें हैं वो समझते हैं। देखिएगा बेटा जी, मेरे अंदर मेरी कोशिका है और आप में से मान लेते कोई बच्चा है, मान लेते कोई राकेश बच्चा है, मुकेश बच्चा है, ठीक है, कोई भी बच्चा है, या मैं बैठा हूं या मेरे सामने कोई बैठा है, या आसपास जितने भी लोग मेरे पास मिल रहे हैं, हम सभी मनुष्यों में, ध्यान से सुनना, हम सभी मनुष्यों में, सभी मनुष्यों में 99.9% डीएनए सेम होता है, समान होता है।
आप बोलेंगे हैं ऐसा होता है? हाँ, याद रखना, मेरे अंदर जो डीएनए है 99.9% डीएनए आपके अंदर भी वही है। जो मेरे अंदर है वही मेरे माता पिता में, वही आपके माता पिता में, वही किसी और के माता पिता में होएगा। सबके अंदर जितने भी मनुष्य हैं सभी के अंदर 99.9% डीएनए जो है वो सेम है। आप बोलेंगे अगर सेम है तो फिर हम अलग अलग कैसे हैं? तो जरा ध्यान से सुनना, कहीं 99.9% डीएनए अगर सेम है तो कोई 0.1%, 0.1% अलग भी तो है। आप बोलेंगे सिर्फ 0.1% अलग है। हाँ, सिर्फ 0.1% अलग है और उसी अलग होने के कारण विभिन्नताएं आ रही है। समझ में आया? कहने वाली बात क्लियर है? तो याद रखना बेटा, क्या बोला, सभी मनुष्यों में 99 99.9% डीएनए क्या है, सेम है, समान है। विभिन्नताएं जो हैं अलग अलग जो डीएनए हमारे अंदर है वो कितना है, केवल 0.1% डीएनए हमारे अंदर क्या है, अलग है। ठीक है, इतना सा बिंदु समझ में आएगा। अब आप बोलेंगे सर ये क्यों बताया, क्यों बताया, किस लिए बताया? अभी रुकिए, अभी एक एक चीज एक एक स्टेप में पढ़ेंगे। ठीक है, पहला बिंदु हमने यहां पर क्या देखा था, इसने खोज करी भारत में ये लेकर आया। तीसरा बिंदु हमने ये देखा कि सभी मनुष्यों में इतना प्रतिशत डीएनए समान होता है, 0.1% अलग होता है। अब ये 0.1% कहां मिलता है, क्या नाम होता है इसका, जरा ध्यान से देखिएगा बेटा, देखिएगा ध्यान से सुनना। क्या आपने गुणसूत्र क्रोमोसोम नाम सुना है? आप बोलेंगे हाँ सर, गुणसूत्र नाम सुना है, क्रोमोसोम नाम सुना है। अब देखिएगा क्रोमोसोम यानी गुणसूत्र की संरचना देखिएगा, ये एक डीएनए है। आप बोलेंगे ये तो हम जानते हैं गुणसूत्र की संरचना, नहीं जानते हम, जरा ध्यान से देखना। ये एक डीएनए है और इसको आप भूलना मत, बिल्कुल भी, बिल्कुल मत भूलिएगा, सीरियसली नहीं ले रहे हैं आप लोग, इसलिए सीरियसली लीजिएगा चीजों को। ये डीएनए का एक धागा है, इस डीएनए के धागे के बिल्कुल बीच में एक प्रोटीन की एक संरचना होती है जिसे हम बोलते हैं काइनेटोकोर। क्या बोला बेटा, ये डीएनए का धागा दिखाई दे रहा है, पूरा एक डीएनए दिखाई दे रहा है, एक डीएनए, इसको हम बोलते हैं क्रोमेटिड, ये मैंने आपको कल भी बताया था, ठीक है। और इसके यहां पर ये एक प्रोटीन का एक संरचना मिल रही है, प्रोटीन से बनी हुई, जिसका नाम है काइनेटोकोर। ठीक है, समझ में आ गया। हमने एक और डीएनए लिया, इस डीएनए में भी क्या होएगा? काइनेटोकोर होएगा। अब जरा सोचिए, क्या दो काइनेटोकोर है या नहीं है? एक क्रोमेटिड का काइनेटोकोर, दूसरे क्रोमेटिड का काइनेटोकोर यहां पर एक दूसरे के पास पास है, ठीक है। क्या ये गुणसूत्र है? नहीं, अभी गुणसूत्र नहीं है। अब देखिएगा, एक्चुअली गुणसूत्र जो होता है वो एक झिल्ली से ढका हुआ होता है। आप बोलेंगे क्या गुणसूत्र पर भी झिल्ली होती है? मैं बोलूंगा हाँ, गुणसूत्र पर भी क्या होती है? झिल्ली होती है, आवरण होता है। वैसे तो इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पेलिकल बोलते हैं। इतना डिटेल में मत जाइएगा, बस एक झिल्ली होती है जिसको हम बोलते हैं पेलिकल, ठीक है। सिंपल सा था। चलें आगे, कंफ्यूजन तो नहीं। अब ध्यान से सुनना। अब जरा सोचिए, अगर मैं ध्यान से देखना मैं क्या करने वाला हूं। मैं आपको एक और संरचना दिखा रहा हूं किसकी? गुणसूत्र की, और देखकर मुझे बताइएगा आपको क्या अलग दिखाई दे रहा है। हाँ जी बेटा जी, संरचना दिख रही है आपको ये। अब आप मुझे बताएं, इस संरचना में और इस गुणसूत्र की संरचना में कोई अंतर दिखाई दे रहा है? आप बोलेंगे हाँ सर दिखाई दे रहा है। कोई फूला हुआ सा भाग यहां पर दिखाई दे रहा है ऊपर, यहां पर नहीं था, ठीक है। अब आप बोलेंगे आखिर ऐसा क्या हुआ? तो इतना डिटेल में मैं जाने की कोशिश नहीं करूंगा क्योंकि बहुत सारी चीजें फिर आती जाएंगी। अभी सिर्फ इतना सा याद रखना, ये गुणसूत्र किसमें होते हैं? केंद्रक में होते हैं। नाम सुना है ना आपने कि भैया ये कोशिका है, इस कोशिका के अंदर केंद्रक है और केंद्रक के अंदर एक संरचना होती है जिसे हम बोलते हैं केंद्रिका। क्या नाम देते हैं? केंद्रिका। नाम सुना है ना? तो क्या हुआ, यहां पर इस गुणसूत्र के बीच में आई केंद्रिका और इसको दबाया, इसकी झिल्ली को दबाया। अब झिल्ली जब दबेगी तो अंदर घुसेगी या नहीं घुसेगी? अंदर की तरफ घुसी झिल्ली, जिससे एक, एक मैं पढ़ूंगा दबाव पड़ा, जिससे ये संरचना आखिरी का भाग क्या हो गया? फूल गया है, ठीक है। इतनी सी बात समझ में आई है क्या? वापस से सुनना, एक कोशिका, कोशिका के अंदर केंद्रक, केंद्रक के अंदर कौन होती है? केंद्रिका। अंदर गुणसूत्र है या नहीं है? मान लेते हैं ये वाला गुणसूत्र था। अब इस गुणसूत्र के पास कौन आई? केंद्रिका आई और आकर इसकी जो झिल्ली है उसको दबा दिया।
ठीक है, जैसे इस, इस केंद्रिका ने यहाँ पर झिल्ली को दबाया तो ये, ये झिल्ली जो है अंदर की तरफ प्रेस होएगी, अंदर की तरफ जाएगी और एक फूला हुआ भाग का क्या हो जाएगा, निर्माण हो जाएगा। अब ये जो फूला हुआ भाग होता है, इस भाग को बोला जाता है अनुषंगी। याद रखना बेटा जी, वर्ड याद रखना, क्या बोलते हैं, अनुषंगी भाग बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, अनुषंगी भाग बोलते हैं। अब अनुषंगी को English में क्या बोलते हैं, याद रखना, सैटेलाइट, सैटेलाइट एरिया बोला मैंने इसको। कौन सा क्षेत्र था ये, अनुषंगी क्षेत्र था, अनुषंगी एरिया है, सैटेलाइट एरिया है, ये फूला हुआ भाग। ठीक है, अब आप बोलेंगे ये क्यों बता रहे हैं, किस लिए बता रहे हैं। देखिए पहले तो ये गुणसूत्र की संरचना समझ में आ गई, अब ध्यान से सुनना। ये जो अनुषंगी भाग होता है, ये वाला, ये जो अनुषंगी भाग होता है, इसी अनुषंगी भाग में ध्यान से सुनना बेटा, इसी अनुषंगी भाग में, अनुषंगी भाग में डीएनए का अनुक्रम मिलता है। आप बोलेंगे ठीक है, यहाँ पर डीएनए ही तो मिल रहा है, अंदर जरा सोचिए ये क्या है, डीएनए है ना, यहाँ पर भी डीएनए है। चल अब मैंने क्या बोला, ये जो अनुषंगी भाग है, ये वाला सैटेलाइट भाग जो है, इस सैटेलाइट भाग के अंदर जो डीएनए मिल रहा है उसका नाम क्या है, अनुषंगी डीएनए। कौन, सैटेलाइट डीएनए। बहुत सिंपल सी लाइन बोली है मैंने क्या, कि गुणसूत्र जो होते हैं उन गुणसूत्रों में एक फूला हुआ भाग उसके शीर्ष पर मिलता है जिसे हम अनुषंगी क्षेत्र बोलते हैं। उस अनुषंगी क्षेत्र के अंदर जो डीएनए मिलता है वो क्या कहलाता है, अनुषंगी डीएनए। अब आप बोलेंगे ठीक है, अनुषंगी डीएनए तक समझ में आ गया, आगे आगे क्या होएगा, आगे ध्यान से सुनना। ये जो अनुषंगी भाग में जो डीएनए का अनुक्रम मिलता है, इस अनुक्रम में ध्यान से सुनना, इस अनुक्रम में क्या मिलते हैं, ध्यान से सुनना, या मैं बोलूँगा ये जो डीएनए का अनुक्रम जो होता है ये होता है, ये होता है पुनरावृत्तित डीएनए, ये होता है रिपीटेटिव डीएनए। अब आप बोलेंगे ये चीज समझ में नहीं आई, यहां तक की कहानी तो समझ में आ गई क्या कि भैया ये अनुषंगी भाग है, फूला हुआ भाग है, इसके अंदर जो डीएनए मिल रहा है उसका नाम है अनुषंगी डीएनए। चलो ठीक है। अब ये जो अनुषंगी डीएनए है, इस अनुषंगी डीएनए में जो अनुक्रम मिल रहा है, ये जो डीएनए जो मिल रहा है, ये अनुषंगी जो डीएनए है, ये अनुषंगी डीएनए में पुनरावर्तित हो रही है, कुछ चीजें रिपीट हो रही है। नाम में देखिए रिपीटेटिव आ रहा है, पुनरावर्तित आ रहा है, यानी पुनरावर्तित का मतलब या रिपीटेटिव का मतलब कोई चीज रिपीट हो रही है, बार बार आ रही है। अब क्या बार बार आ रही है तो जरा ध्यान से सुनना, वापस से रिपीट कर रहा हूं। क्या डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की खोज इन्होंने करी, भारत में ये लेकर आए, समझ में आ गया। फिर मैंने बोला था सभी मनुष्यों में 99.9% डीएनए क्या होता है, सेम होता है, समान होता है, केवल 0.1% क्या होता है, अलग होता है, बोला था ना। अब ये 0.1% जो मेरे अंदर, आपके अंदर, हम सभी के अंदर अलग है, ये 0.1% डीएनए जो होता है, 0.1% डीएनए जो होता है, ये होता है क्या, पुनरावर्तित डीएनए। हिल गया माथा, यह समझ में आया। क्या बोला मैंने, मेरे अंदर आपके अंदर 99.9% डीएनए क्या है, सेम, अलग कितना है, 0.1%। और वही 0.1% डीएनए जो होता है उसे हम क्या बोलते हैं, पुनरावर्तित डीएनए। और ये पुनरावर्तित डीएनए कहां मिलता है, इस अनुषंगी भाग में मिलता है। और इस अनुषंगी भाग के अंदर जो डीएनए मिलता है वही कैसा होता है, पुनरावर्तित डीएनए होता है। आया माथा, आ, माथे में आया कि हिल गया, जिनको अभी भी समझ में नहीं आया और सिंपल वर्ड में बोल देता हूं बेटा, मेरे अंदर आपके अंदर ये जो पूरा डीएनए है, ये जो पूरा डीएनए है ये समान है। अंतर जो आ रहा है यहां पर जो डीएनए मिल रहा है, इस जगह पर जो डीएनए मिल रहा है उसमें अंतर आ रहा है, यानी 0.1% का अंतर जो आ रहा है डीएनए का, वो डीएनए मिल कहां रहा है, इस क्षेत्र में मिल रहा है, अनुषंगी भाग में मिल रहा है। इतनी सी बात समझ में आ गई। और वो जो डीएनए यहां पर अलग मिल रहा है 0.1%, उसको हमने बोला था क्या, पुनरावर्तित डीएनए, ठीक है, रिपीटेटिव डीएनए। अब आप बोलेंगे सर ये तो समझ में आ गया, इतनी सी बात समझ में आ गई है कि मेरे अंदर आपके अंदर जो अलग चीज मिल रही है डीएनए में उसको हमने पुनरावर्तित डीएनए बोल रहा है या अनुषंगी डीएनए बोला है, जो कहां पर मिल रहा था, गुणसूत्र के अनुषंगी क्षेत्र में मिल रहा है, सैटेलाइट भाग में मिल रहा है, ठीक है। आगे क्या है, क्या ये पुनरावर्तित डीएनए, ध्यान से सुनना बेटा जी। ये जो पुनरावर्तित डीएनए होता है, इस पुनरावर्तित डीएनए पे क्या नाइट्रोजन क्षार जो है, नाइट्रोजन क्षार जो है वो बार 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 रिपीट होते हैं।
अब आप बोलेंगे बार बार रिपीट होते हैं का मतलब, देखिएगा ध्यान से देखिएगा। मान लेते हैं ये डीएनए हमारा अनुषंगी डीएनए है। कौन सा डीएनए है? अनुषंगी डीएनए। ये वाला, ये वाला डीएनए जो है इसको उठाया मैंने और यहां पर बनाया, ये अनुषंगी डीएनए। अब देखिएगा यहां पर A G A G A G T C C A C A G A G A G A G C A G T A A G A G A G. इसके विपरीत क्या होंगे? नाइट्रोजन क्षार आप जानते हैं, ए के सामने क्या आएगा टी और जी के सामने क्या आएगा सी। मैं वो नहीं बना रहा, लेकिन समझने वाली बात जरा देखिएगा। ए जी ए जी ए जी बार बार आया, मतलब आया ए जी ए जी ए जी आया, फिर वापस से ए जी ए जी ए जी ए जी ए जी, फिर वापस से आया, फिर वापस से ए जी ए जी ए जी ए जी, फिर वापस से आया। तो जरा सोचिए ये जो अनुक्रम जो है कौन सा, एडेनिन और ग्वानिन का, बार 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 रिपीट हो रहा है या नहीं हो रहा है। ऐसा अनुक्रम जो बार बार रिपीट होता है उसे हम बोलते हैं पुनरावर्तित अनुक्रम या पुनरावर्तित डीएनए में मिलने वाला। ध्यान से सुनना क्या बोला मैंने, इस पुनरावर्तित डीएनए में, ये जो डीएनए था इसके अंदर ये नाइट्रोजन क्षार का अनुक्रम जो मिल रहा है, ये जो क्रम जो मिल रहा है नाइट्रोजन क्षार का, ये बार बार क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। इन अनुक्रम को ध्यान से सुनना, ये जो नाइट्रोजन क्षार जो बार बार रिपीट हो रहे हैं इस डीएनए में, इस अनुषंगी डीएनए में, इस पुनरावर्तित डीएनए में, ये जो अनुक्रम बार बार रिपीट हो रहे हैं इनको बोला जाता है, याद रखना, वी एन टी आर। क्या बोलते हैं? V N T R, variable number tandem repeat. Simple सी लाइन बोली मैंने, क्या? वेरिएबल नंबर टेंडम रिपीट। ठीक है, अब इसको Hindi में क्या बोलते हैं वो भी सुनिए, अनुबद्ध, इसको बोलते हैं अनुबद्ध पुनरावर्तक, याद रखना, अनुबद्ध पुनरावर्तक की विभिन्न संख्या।
याद रखना, Hindi में क्या बोलते हैं बेटा जी और English में क्या बोलते हैं वीएनटीआर को? English में बोलते हैं वेरिएबल नंबर टेंडम रिपीट, अनुबद्ध पुनरावर्तक की विभिन्न संख्या। अब आप बोलेंगे सर ऊपर से जा रहा है, वापस से सुनना, बार बार सुनना, बार बार सुनेंगे आराम से समझ में आएगा। फिर से सुनिएगा क्या बोला बेटा, ध्यान से सुनना। मैंने बोला सभी मनुष्यों में 99.9% डीएनए जो होता है वो कैसा होता है? सेम। मेरे अंदर आपके अंदर बिल्कुल सेम है, अंतर जो आ रहा है वो 0.1% का आ रहा है। वो 0.1% डीएनए मेरे अंदर और आपके अंदर क्या है? अलग है। और वही 0.1% डीएनए को मैंने बोला है पुनरावर्तित डीएनए। इतनी सी बात समझ में, जो मेरे अंदर आपके अंदर है उसको मैंने क्या बोला, उस डीएनए को क्या बोला, पुनरावर्तित डीएनए। अब आप बोलेंगे सर ये कहां मिलता है, तो हमने बोला कि जो गुणसूत्र होता है उस गुणसूत्र पर एक फूला हुआ भाग होता है जिसे हम बोलते हैं सैटेलाइट डीएनए, या उस भाग को हम क्या बोलते हैं, अनुषंगी भाग, और उसके अंदर जो डीएनए मिलता है वो क्या कहलाता है, सैटेलाइट डीएनए। अब ये जो सैटेलाइट डीएनए होता है यही वो यही वो अनुषंगी डीएनए है, यही वो सैटेलाइट डीएनए है जिसमें ये 0.1% क्या मिल रही थी, विभिन्नताएं मिल रही हैं मेरे में और आप में, जिसको हमने क्या बोला था, पुनरावर्तित डीएनए। ये 0.1% डीएनए पुनरावर्तित डीएनए कहां मिल रहा है? आप बोलेंगे सर इस अनुषंगी डीएनए में मिल रहा है। चलो इतनी सी बात समझ में आ गई। अब आपने बोला सर इस अनुषंगी डीएनए में आखिर ऐसा क्या है कि जो हमें एक दूसरे से अलग कर रहा है, तो कुछ अलग लक्षण मिल रहा है क्या इस डीएनए में? हमने बोला हाँ बिल्कुल, ये जो अनुषंगी डीएनए है ये थोड़ा सा अलग है। कैसे अलग है कि भैया इस अनुषंगी डीएनए में जो अनुक्रम मिल रहा है, किसका, नाइट्रोजन क्षार का जो अनुक्रम मिल रहा था वो कुछ ऐसे अनुक्रम मिल रहे हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, बार बार वापस से आ रहे हैं। जैसे मैंने आपको ये दिखाया, ये फिर ये फिर ये, बार बार क्या हो रहा है, रिपीट हो रहे हैं। ये ये रिपीटेटिव जो थे, ये बार बार जो रिपीट हो रहे थे, बार बार पुनरावर्तित हो रहे थे, बार बार आ रहे थे, ये अनुक्रम को नाम दिया गया है क्या, वी एन टी आर। आया समझ में? और सिंपल तरीके से मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से बता देता हूं क्या, भैया मेरे अंदर और आपके अंदर जो गुणसूत्र है बिल्कुल सेम है, 99.9% क्या था, सेम। 0.1% जो अलग मिल रहा था वो यहां पर मिल रहा था, ठीक है, और जो यहां पर जो अलग मिल रहा था वो डीएनए क्या कहला रहा था, पुनरावर्तित डीएनए, जो इस अनुषंगी भाग में मिल रहा था, जिसको हमने अनुषंगी डीएनए भी बोला। अब यहां पर अलग क्या मिल रहा था, ध्यान से सुनना, मेरे अंदर और आपके अंदर अलग क्या मिल रहा है, देखिएगा। इतना सब समझ में आ गया ना कि यहां पर इस क्षेत्र में कुछ अनुक्रम जो है वो बार-बार क्या हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। अब देखिएगा मेरे अंदर और आपके अंदर क्या है, मान लेते हैं मैं, यानी मेरे अंदर और एक बच्चा ले लेते हैं, मान लेते हैं क्या बच्चे का नाम, आ, कोई नाम बता दीजिए यहां पर, कोई नाम बच्चे का। चलिए अनिल राजपूत, चलिए एक अनिल बच्चा है, ठीक है, और एक मैं हूं। मेरा ये डीएनए और ये अनिल का डीएनए, ठीक है, समझ में आ गया। अब ये जो डीएनए हमने उठाया है ये कहां से उठाया है बेटा? हमने ये जो डीएनए लेकर आए हैं, मैंने ये जो डीएनए बनाया है ये कौन से भाग का था? मेरे इस सैटेलाइट भाग का था, और अनिल के भी कौन से भाग का था? सैटेलाइट भाग का था, ठीक है। चलिए अब ये डीएनए हमने उठा लिया, ये मेरे सैटेलाइट भाग में यानी अनुषंगी क्षेत्र में जो डीएनए था वो मैंने यहां पर रखा, और ये अनिल के अनुषंगी क्षेत्र का डीएनए मैंने यहां पर रखा, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, क्या चीज आपको दिखाई दे रही है? A G A G A G C A C A G A G T A C A G A G A G C C A G A G, ठीक है। यहां पर देखिए A G A G C C A C A G A G A G A G T A C A G A G A G A G A G हो रहा है, A G A G A G C A C, ठीक है। अब जरा देखिएगा, मैंने बोला था हम सभी का डीएनए बिल्कुल सेम है, पॉइंट वन परसेंट का क्या आ रहा था, अंतर आ रहा था, और वो जो अंतर आ रहा था वो कहां पर मिल रहा था? यहां पर मिल रहा था, ठीक है। और वो जो अंतर आ रहा था वो एक प्रकार के क्या थे? पुनरावर्तित डीएनए थे। अब आप बोलेंगे अंतर क्या है, ये तो समझ में आ गया, ये जो अंतर आ रहा है ये इस डीएनए पर आ रहा है, और इस डीएनए पर क्या मिल रहे हैं? कुछ अनुक्रम मिल रहे हैं, नाइट्रोजन क्षार बार बार रिपीट हो रहे हैं। अंतर क्या है तो जरा इन दोनों में देखिए, एक मेरा अनुषंगी डीएनए और एक अनिल का अनुषंगी डीएनए, क्या इसमें नाइट्रोजन क्षार बार बार रिपीट हो रहे हैं? देखिएगा A G A G A G A G A G A G A G A G A G A G A G A G, bar bar repeat हो रहे हैं, A G A G A G A G bar bar repeat हो रहे हैं। चलिए यहां पर, यहां पर, यहां पर, अब आप जरा सोचिए, यहां पर भी एजी एजी बार बार रिपीट हो रहे हैं, यहां पर भी एजी एजी बार बार रिपीट हो रहे हैं, लेकिन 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 लंबाई देखिए, वो जो रिपीट हो रहे हैं नाइट्रोजन क्षार, उनकी लेंथ देखिए, उनकी लंबाई देखिए, यहां पर ये कितना लंबा है, कितने नाइट्रोजन क्षार का ये अनुक्रम बार बार रिपीट हो रहा है। यहां पर कितने हैं, छह हैं, यहां पर चार हैं, यहां पर छह हैं और यहां पर चार हैं। दिखाई दे रहे हैं आपको? यहां पर कितने हैं, चार हैं और यहां पर आपके आठ हैं, यहां पर आपके दस हैं। दस, चार नाइट्रोजन क्षार, फिर आठ नाइट्रोजन क्षार, फिर दस नाइट्रोजन क्षार। अब जरा सोचिए, लंबाई देखिए, कहीं ना कहीं दोनों में, हम दोनों में रिपीटेटिव अनुक्रम यानी पुनरावर्तित जो अनुक्रम है, यानी नाइट्रोजन क्षार जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं, दोनों में मिल रहे हैं, लेकिन दोनों की लंबाई जो है वो कहीं ना कहीं अलग-अलग है। मेरे अंदर पहले छह, फिर चार रिपीट हुए, फिर छह रिपीट हुए, फिर चार रिपीट हुए, इसके अंदर चार आए, फिर आठ आए, फिर दस आए, फिर और आएंगे, तो कहीं ना कहीं लंबाई जो है रिपीटेटिव अनुक्रम की वो क्या मिल रही है, अलग मिल रही है। अब इसी को ही आधार बनाकर हम करेंगे क्या, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग। तो अभी तक जो ऊपर से गया है उसको सिंपल तरीके से समझने की कोशिश करिएगा। बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको चीज समझाई। क्या मैंने बोला, सभी मनुष्यों में 99.9% डीएनए क्या था, सेम था, 0.1% क्या था, अलग था। और वो 0.1% इस क्षेत्र में मिल रहा था। इस क्षेत्र में जो डीएनए मिल रहा है उसमें कहीं ना कहीं कुछ नाइट्रोजन क्षार के अनुक्रम बार-बार रिपीट हो रहे हैं, मेरे अंदर भी रिपीट हो रहे हैं, औरों के अंदर भी रिपीट हो रहे हैं, लेकिन उनकी लंबाई जो है हर व्यक्ति के अंदर इन रिपीटेटिव अनुक्रम की जो लंबाई है, इन नाइट्रोजन क्षार जो रिपीट हो रहे हैं इनकी जो लंबाई है हर व्यक्ति में अलग अलग मिलती है। हर व्यक्ति में ये जो रिपीट हो रहे हैं कौन, नाइट्रोजन क्षार, ये अलग अलग लंबाई के मिलते हैं। ठीक है, अब आप बोलेंगे डीएनए फिंगर प्रिंटिंग में करेंगे क्या, सीधा सीधा है, ध्यान से सुनना। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के कुछ चरण होते हैं। सबसे पहले देखिए, इसको एक एग्जाम्पल से मानते हैं। मान लेते हैं कोई एक एक्स व्यक्ति है, मान लेते हैं कोई एक एक्स व्यक्ति है, ठीक है, उस व्यक्ति की, उस व्यक्ति का मर्डर किया गया है, उस एक्स व्यक्ति का मर्डर किया है किसी ने, उसको मौत के घाट उतार दिया है। ठीक है, अब जब इस एक्स व्यक्ति को किसी ने मारा, इस एक्स व्यक्ति को किसी ने मारा, मान लेते शक है किस पे, पी पे, क्यू पे, आर पे, ये तीन व्यक्ति है जिन पर हमें शक है कि इन तीनों में से किसी ने इस एक्स व्यक्ति को मारा है। जब इसको मार रहा था कोई, इनमें से कोई मार रहा था, तो दोनों के बीच में गुत्थम गुत्थी हुई। अब कौन होएगा वो हमें पता लगाना है, पी ने मारा कि क्यू ने मारा कि आर ने मारा, किसने मारा वो हम पता लगाएंगे डीएनए फिंगर प्रिंटिंग से। लेकिन जो बात आ रही है वो ये, इन तीनों में से जिसने भी इसको मारा, इसके साथ उसकी गुत्थम गुत्थी हुई है, कहीं ना कहीं एक दूसरे से भिड़े हैं, लड़े हैं, तो जब ये मर गया, ठीक है, मरने के बाद पुलिस आई, फॉरेंसिक टीम आई, देखा इसके हाथ में, इसके हाथ में बाल मिले हैं। इसके हाथ में क्या मिले? बाल मिले। यानी इसको जब मार रहा था वो व्यक्ति तो उसके बाल खींच लिए, इसके हाथ में क्या मिले हैं? बाल मिले। ठीक है, अब क्या करेगी फॉरेंसिक टीम? अब इन बालों को लेकर जाएगी और क्या करेगी? डीएनए फिंगर प्रिंटिंग करेगी। अब क्या करेगी डीएनए फिंगर प्रिंटिंग में, जल्दी से देखिएगा। सबसे पहला चरण डीएनए फिंगर प्रिंटिंग का क्या होएगा, देखिएगा ध्यान से सुनना। वो जो बाल मिला है उस बाल में जो कोशिका होएगी, होएगी ना, उस कोशिका में केंद्रक होएगा, होएगा ना, उस केंद्रक में कहीं ना कहीं गुणसूत्र होएगा। उस गुणसूत्र में पर्टिकुलरली कौन सा अनुषंगी जो भाग होएगा, अनुषंगी जो डीएनए होएगा उसका विलगन होएगा। अब आप बोलेंगे विलगन का मतलब क्या होएगा, यानी निकाला जाएगा। सिंपल सा, वो जो एक्स व्यक्ति था जिसके हाथों में बाल मिला था, वो बाल किसका था? जिसने उसे मारा है। तो हमने क्या किया, उस बाल को लिया, उस बाल में से कोशिका निकाली, उस कोशिका में से केंद्रक, मतलब केंद्र, कोशिका के अंदर केंद्रक है, केंद्रक में गुणसूत्र है, गुणसूत्र में से पर्टिकुलरली हमने गुणसूत्र निकाला और उस गुणसूत्र में जो अनुषंगी डीएनए है उस अनुषंगी डीएनए को निकाल लिया है। क्या निकाल लिया जरा सोचिए, अनुषंगी डीएनए निकाल लिया। अब जरा सोचिए ये अनुषंगी डीएनए किसका है? क्या उस एक्स व्यक्ति का है या जिसने मारा था उसका है? आप बोलेंगे सर ये बाल उसका है जिसने मारा है, तो इस बाल में से जो ये डीएनए निकाला है हमने अनुषंगी, ये किसका अनुषंगी डीएनए है? ये उस व्यक्ति का है जिसने मर्डर किया है। ठीक है, निकाल लिया, पहला स्टेप समझ में आ गया। तो पहला चरण था क्या? कोशिका में से डीएनए का विलगन। वर्ड क्या है ध्यान से सुनना, क्या? कोशिका में से डीएनए का विलगन, यानी कोशिका में से डीएनए को निकालना। निकाल लिया हमने, कौन सा? अनुषंगी डीएनए निकाल लिया। चलें आगे, अब दूसरा चरण। अब ये डीएनए बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, हम इसके क्या करते हैं, छोटे छोटे टुकड़े करते हैं। ये जो डीएनए आया है हमारे पास, अनुषंगी डीएनए बहुत बड़ा है, हम इसके क्या करते हैं, टुकड़े करते हैं। अब टुकड़े कैसे करेंगे, हम इसका पाचन कराएंगे। किससे? प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम से। अब आप बोलेंगे ये क्या है? बेटा ये एक एंजाइम है, ध्यान से सुनना, ये हालांकि आगे चैप्टर में आएगा, जैव प्रौद्योगिकी बायोटेक्नोलॉजी जब हम पढ़ेंगे उसमें आएगा। ये प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम का काम होता है काटना। क्या करते हैं ये? काटते हैं।
ठीक है, अब जरा सोचिए, ये अनुषंगी डीएनए था, इस पे कहीं ना कहीं रिपीटेटिव पुनरावर्तित नाइट्रोजन क्षार मिलेंगे, हमने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया है। किसने काटा? इस एंजाइम ने। अब आप मुझे बताएं, इस दूसरी प्रक्रिया में पाचन कराने के बाद इस एंजाइम से आपको टुकड़े मिल गए हैं, कुछ बड़े टुकड़े हैं, कुछ छोटे टुकड़े हैं, कुछ नॉर्मल टुकड़े हैं। इस तरीके से आपको डीएनए के टुकड़े मिल गए हैं। ठीक है, अब ये जो डीएनए के टुकड़े जो आपको मिल गए हैं, ये तो आपके किसमें, परख नली में, क्योंकि ये सारा काम किसमें हो रहा है, परख नली में, टेस्ट ट्यूब में हो रहा है। भाई हमने क्या किया था, बाल लिया, बाल में से कोशिका, कोशिका में से केंद्रक, केंद्रक में से गुणसूत्र, गुणसूत्र में से अनुषंगी डीएनए जो निकाला, ये किसमें निकाला, परख नली में। उसी परख नली में हमने दूसरे चरण में ये एंजाइम डाल दिया, इस एंजाइम ने परख नली के अंदर ही ये जो डीएनए था इसके छोटे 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 क्या कर दिए, टुकड़े कर दिए। अब ये टुकड़े किसमें है, परख नली में, टेस्ट ट्यूब में। अब तीसरा चरण क्या आएगा, ध्यान से सुनना। तीसरे चरण में ये जो हमारे पास टुकड़े आए थे किसके, डीएनए के, इन टुकड़ों को, इन अनुषंगी डीएनए के टुकड़ों को ध्यान से सुनना, हम एक मशीन में, एक प्रक्रिया में रखते हैं। ध्यान से सुनना, उसको हम बोलते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। Hindi में भी यही बोलेंगे, क्या, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, ये एक इतनी सी मशीन होती है, ठीक है, इसके दोनों तरफ आवेश लगा देते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। ठीक है, अब यहां पर जेल होता है, इस मशीन के अंदर क्या होता है, जेल होता है। अब वो जो जेल जो होता है, जेल नाम तो सुना है ना आपने, जेली होती है ना, जेल के जैसी, ये जेल अंदर हमने डाल दिया। अब ये जेल किसका होता है, याद करिए इलेवेंथ क्लास में आपने लाल शैवाल पढ़ी होंगी, लाल शैवाल, जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया नाम की दो लाल शैवाल होती है, रेड एल्गी होती हैं, जिनसे एक पदार्थ मिलता है अगार अगार, नाम सुना है, अगार अगार सुना है, अगर अगर सुना होगा। उसी अगर अगर से बनाया जाता है एक जेल जिसका नाम होता है एग्रोस जेल, जो यहां पर डाल देते हैं, जिसमें छोटे छोटे छिद्र होते हैं। क्या होते हैं, छिद्र होते हैं, किसमें, जेल में। ठीक है, अब जरा सोचिए, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में हमने जेल डाल दिया, कौन सा जेल डाल दिया, अगार अगार, और इस जेल में छोटे छोटे छिद्र हैं और इधर आवेश लगा दिया, पॉजिटिव, इधर नेगेटिव। अब आप बोलेंगे आगे क्या करेंगे, आगे सिंपल सा क्या, ये जो परख नली के अंदर ये जो कटे हुए हमारे डीएनए के अनुक्रम थे, इन परख नली में से हम डीएनए को निकालेंगे और निकालकर यहां पर डाल देंगे। अब हमने यहां पर डीएनए डाल दिया, डाल दिया। अब बेटा जी ये जो डीएनए के जो टुकड़े थे, छोटे छोटे भी थे, बड़े बड़े भी थे, थे ना। अब जरा सोचिएगा, इसमें कोई बड़ा है, कोई खंड बड़ा है, कोई छोटा है। बताया ना मैंने आपको, कोई बड़ा है, कोई छोटा है, कोई सामान्य आकार का, यानी अलग अलग आकार है या नहीं है। सभी डीएनए के ये जो कटे हुए टुकड़े हैं, इनका अलग अलग आकार है, ठीक है, अलग अलग भार है इनका, कोई बड़ा है कोई छोटा है। अब डीएनए जो होता है, ध्यान से सुनना, डीएनए जो होता है उस पर आवेश, भूलना मत, नीट में क्वेश्चन पूछा जाता है, डीएनए पर आवेश जो होता है वो कैसा होता है, याद रखना, नेगेटिव होता है, ऋणात्मक होता है। डीएनए पर आवेश कैसा होता है, ऋणात्मक, ये मैं पहले भी बता चुका हूं। डीएनए में फॉस्फेट समूह के कारण आवेश कैसा होता है, नेगेटिव होता है। अब जरा सोचिए, नेगेटिव डीएनए किधर की तरफ भागेगा, पॉजिटिव की तरफ भागेगा, भागेगा ना इधर की तरफ, आवेश लगा रखा है पॉजिटिव, ये नेगेटिव के पास नहीं जाएगा। अब जब ये जाएगा तो छिद्रों से होता हुआ जाएगा, जाएगा ना। अब जब ये छिद्रों से होता हुआ जाएगा तो जो भारी है वो पहले पहुंचेगा कि हल्का पहले पहुंचेगा? आप बोलेंगे सर हल्का पहले पहुंच जाएगा और भारी पीछे रह जाएगा। अब जरा सोचिए, क्या हमने डीएनए के खंडों को अलग-अलग कर दिया या नहीं कर दिया? तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में हम क्या करते हैं, इससे पहले वाले चरण में जो हमारे पास डीएनए के खंड आए थे, जिसमें से कोई बड़ा था कोई छोटा था, हमें दिखाई नहीं दे रहे, हमने क्या किया, इन सभी को अलग कर दिया। किसमें, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में। आवेश और भार, ध्यान से सुनना, आवेश और भार के आधार पर, कि आवेश लगाया और भार के आधार पर हमने डीएनए को क्या कर दिया, डीएनए के खंडों को अलग कर दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमारे पास इतना सा भाग हमें दिखाई दे रहा है, हमें अपनी आंखों से दिखाई देगा, ये वाला भाग, ये वाला जेल में ये वाला जो डीएनए जो होएगा, ये छोटा अनुक्रम है और ये बड़ा अनुक्रम है, ठीक है। अब हमारे पास कुल मिला के डीएनए को हमने अलग कर दिया और ये जो डीएनए है इनमें क्या मिल रहे हैं, पुनरावर्तित क्या मिल रहे हैं, डीएनए मिल रहे हैं, अनुक्रम मिल रहे हैं, नाइट्रोजन क्षार मिल रहे हैं। समझ में आ गया। अब चौथा चरण क्या होएगा बेटा जी, अब चौथा चरण जो है उसको मैं यहीं स्टॉप कर रहा हूं, क्योंकि ये प्रोसेस अभी थोड़ी सी और बाकी बची है, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेने का, कल आऊंगा वापस से इसको समझाऊंगा। मैंने अभी तक डीएनए फिंगर प्रिंटिंग में बहुत सारी चीजें आज आपको बताई हैं, एक बार वापस से जल्दी से रिपीट कर देता हूं क्या-क्या चीजें बताई हैं, देखिएगा। मैंने बताया डीएनए फिंगर प्रिंटिंग की खोज किसने करी है, एलेक जाफरी ने। भारत में कौन लेकर आया, वीके कश्यप और डॉक्टर लालजी सिंह लेकर आए हैं। सभी मनुष्यों में 99.9% डीएनए क्या है, सेम है, 0.1% क्या है जिसको हमने बोला है पुनरावर्तित डीएनए। कहां पर मिल रहा है, हमारा जो गुणसूत्र होता है उस पर एक अनुषंगी क्षेत्र होता है, सैटेलाइट भाग होता है, उसके अंदर जो डीएनए होता है वो क्या कहलाता है, अनुषंगी डीएनए कहलाता है। उसी में ही ये 0.1% डीएनए सभी के अंदर क्या होता है, अलग होता है। अब आप बोलेंगे ये जो 0.1% डीएनए जो अलग मिल रहा है यहां पर, इस डीएनए की खासियत क्या थी, इस डीएनए में आखिर ऐसा क्या मिल रहा है, तो इस डीएनए में नाइट्रोजन क्षार जो है वो बार-बार रिपीट हो रहे हैं। उन बार-बार नाइट्रोजन क्षार जो बार-बार रिपीट होते हैं उनको हम बोलते हैं वेरिएबल नंबर टेंडम रिपीट। अब ये जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं इन सब की लंबाई जो है मेरे अंदर आपके अंदर, ये बार-बार जो रिपीट होने वाले नाइट्रोजन क्षार है इनकी लंबाई मेरे अंदर आपके अंदर क्या है, अलग अलग है। जैसे मैंने मेरी ली और एक अनिल बच्चे की ली, मैंने दिखाया कहीं ना कहीं मेरे अंदर जो रिपीट हो रहे थे उनकी लंबाई और अनिल के अंदर जो रिपीट हो रहे थे उनकी लंबाई क्या है, अलग अलग है। फिर हमने बात करी डीएनए फिंगर प्रिंटिंग में हम करने क्या वाले हैं। हमने बात करी एक एक्स व्यक्ति है जिसकी, जिसको मारा गया, जिसके हाथ में बाल आ गए थे, जिसके किसके, जिसने मारा है। हमने इस बाल को लिया, बाल में से हमने अनुषंगी डीएनए को अलग कर लिया, ये पहला चरण था। फिर अलग करने के बाद हमने ये जो डीएनए हमारे पास आया था बहुत लंबा था, हमने इसके छोटे-छोटे टुकड़े किए, इसका पाचन किया किससे, प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लियस एंजाइम से। फिर तीसरे चरण में हमने ये जो डीएनए हमारे पास आए थे, इसके ये जो टुकड़े हैं हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं, परख नली के अंदर है, तो हमें देखने के लिए इनको हमने क्या किया, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में कहीं ना कहीं जेल डाली, उसमें छेद थे, डीएनए यहां पर डाला इस मशीन में, आवेश लगाया, चार्ज लगाया, डीएनए भागा पॉजिटिव चार्ज की तरफ, क्योंकि डीएनए पर चार्ज कैसा था, नेगेटिव था, तो चार्ज यानी आवेश और कहीं ना कहीं भार के आधार पर हमने डीएनए को क्या कर दिया, अलग कर दिया है। ठीक है, यहां तक, सिर्फ यहां तक ही बताया मैंने आपको। तीन चरण और रह गए, वो कल आकर जल्दी से कंप्लीट करेंगे और नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो बेटा जी आज जो पढ़ा है उसको पढ़िएगा अच्छे से, ढंग से पढ़िएगा, क्योंकि हो सकता है अभी पूरा क्लियर ना हो, कल पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, आइए बेटा आज जो पढ़ा है उससे संबंधित क्विज आपकी स्क्रीन पर आता हुआ पहला क्वेश्चन, मनुष्य में सबसे छोटा जीन कौन सा है? याद करिए कल मैंने आपको बताया था मनुष्यों में सबसे छोटा जीन कौन सा था, कौन से गुणसूत्र पर मिला था, उसका नाम क्या था? S R Y, G R Y, M R Y, Q R Y. कौन सा जीन था जो सबसे छोटा था? चलिए दूसरा क्वेश्चन, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की खोज किसने करी है? जावेद जाफरी ने, अलेक जाफरी ने, लालजी सिंह ने, वी के कश्यप ने। किस वैज्ञानिक ने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की खोज करी है? चलिए टाइम हुआ समाप्त, आइए डिस्कस करते हैं बेटा। पहला क्वेश्चन था हमारा, मनुष्यों में सबसे छोटा जीन कौन सा है? तो सीधा सीधा याद करिए, कल मैंने आपको बताया था वाई गुणसूत्र पर केवल चौदह नाइट्रोजन क्षार युग्ल का एक जीन मिल रहा था जिसका नाम था एस आर वाई।
याद रखना, जो कौन से गुणसूत्र पर मिल रहा था? वाई गुणसूत्र पर मिल रहा था। एस आर वाई सबसे छोटा जीन है, याद रखना मनुष्यों में, ठीक है। नेक्स्ट, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग की खोज किसने करी है? जावेद जाफरी ने कि एलेक जाफरी ने? ये तो आप सभी ने सही लगाया होगा। किसने? एलेक जेफरी ने या एलेक जाफरी ने खोज करी थी किसकी? डीएनए फिंगर प्रिंटिंग की, ठीक है। क्लियर है? मजा आ गया आज की क्लास में, सब कुछ सही था, जो चीज पढ़ाई है उसको रिपीट कर कर वापस से देखिएगा। कल आएंगे, तीन बिंदु रह गए हैं, उसको जल्दी से कंप्लीट करेंगे और एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Okay then, bye bye, take care.